नुहू बार एसोसेशन में हुए चुनाव में एड़ोकेट समीम एहमद सालाहेडी ने 98 मतों से प्रधान पद का चुनाव जीत लिया है ये जानकारी देती हुए चुनाव अधिकारी M.U. हसन ने आज बताया कि प्रधान पद के लिए 437 मत पड़े जिन में तीन मत रिजेक्ट हुए कुल 434 मतों में से कामालुद दीन मालव को 168 समीम एहमद सालाहेडी को 266 मत पराप्त हुए मुहमद नौमान मेवली उपरदान सची उपद पर हामिद हुसेन खेडला चुने गए हैं आज बताया कि सन्युक्त मंत्री पद के लिए मुहमद मुजाहिद खजांची के लिए तारिक हुशेन वे लाइबरेरी इंचार्ज के लिए तयव हुसेन को निर्वरोध चुना गया है बार चुनाव कुले का चुनाव कमिटी के सदसे वे पुलिस परसासन ने सुरक्षा व्यवस्ता कोविड नियमों का जिम्मा संभाला हुआ था अधिवक्तागर्ण लाइन में लगकर अपने अपने मत का परियोग कर रहे थे चुनाव में विजे पदादिकारियों ने सभी को धन्यवाद करती हुए सबखा साथ लेकर बार का विकास करने की बात कही नुहुबार एसोसेशन के चुनाव अधिकारी म.यू हसन ने बताया कि पदादिकारियों को उनके परमान पतर स्वाप दे गए हैं वही नुहुबार की नई कार्य करनी गठित होने पर अधिवक्तावने खुशी ज़दाते हुई उनको फूल मालाओ के अलावा मिठाई खिला कर मुमी ठकराया भारत टीवी डेक से रिजवान खान की रिपोर्ट